हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैंने इस Heater के लिए पहले भी आप लोगों को वीडियो बना के बता चुका हूँ। अगर आप आज के वीडियो देखते हैं तो थोड़ा सा और आपको जानकारी हो जाएगा, क्योंकि ये जो स्टोन का Heater है, जिसे सेरेमिक का Heater भी बोलता है, जो ये क्या है कि इसे ख़राब हो गया है, इस अंदर का वायर टूट गया है, इसे हम रिपेयरिंग करेंगे। पर मैं पहले ही आपको दूसरे वीडियो बनाए टाइम में बोले थे कि ये अगर Heater ख़राब भी हो जाए तो इसे Repair भी कर सकते हैं। तो आज मैं आपको इस Heater को Repair करके दिखाते कि कैसे इसमें ये जो वायर है वो एक फेस का जो वायर है वो अंदर से जल गया है। इस वायर को हम फिर से स्क्रू के अंदर टाइट कर देंगे तो ये हमारा Heater फिर से काम करने लगेगा। आप अच्छे तरह से देख सकते हैं कि कैसे ये टूट गया है और इसे Repair करने के लिए कितना इजी है वो भी आप आज के वीडियो में देख सकते हैं। तो पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कैसे कैसे इसमें इसको खोलकर लगाया जा रहा है। जो इसमें पहले स्क्रू का अंदर जो पहले वाला टूटा हुआ है उसे हम खोलकर पहले निकाल लेंगे, ताकि ये अच्छे से देख सकते हैं कैसे अंदर टूट के इसमें रुका हुआ है। अब इसे निकाल कर फिर से जो अंदर का टुकड़ा है वो पूरा अच्छा से निकाल देंगे और इसे फोल्ड करके जैसे लगाया हुआ है एक वायर को दो दो बार फोल्ड करके मोड़ कर वैसे सेम पहले जो अभी थोड़ा सा आपको दिखाई देगा, देख सकते हो अच्छे से कैसे थोड़ा सा फोल्ड किया हुआ है, जो लास्ट छोर होता है उसे फोल्ड करके उस तरफ का दूसरे तरफ का हम थोड़ा कटिंग प्लेयर से उसको बाहर खींचेंगे और बाहर खींचकर उसे थोड़ा फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके फिर इसके स्क्रू के अंदर लगाएंगे, ताकि ये जो भी हमारा ये Heater काम नहीं कर रहा है ये वायर को जल जाने से, तो फिर से वो काम करेगा। तो मैं इसे थोड़ा कटिंग प्लेयर से खींच के इसको जोड़ दिए हैं, वो आपको वीडियो में थोड़ा नहीं दिखा, मगर इसमें हमने वो वायर को अंदर से खींचकर फिर इसे टाइट कर दिए हैं। अब इसे क्या करेंगे कि हम फिटिंग करेंगे, और भी फिटिंग करने के लिए आपको दिखाते हैं कि कैसे करना। पहले ये जो Heater है, Heater को नीचे डा, डाई के नीचे रखेंगे, फिर उसके बाद एक पेपर आता है जो कि हीटिंग को नीचे तक ज़्यादा नहीं जाना देता है, उसको ऊपर लगाएंगे Heater के ऊपर। फिर उसके बाद हम एक प्लेट लगाएंगे और प्लेट लगाकर जो होल है उस होल को पूरा अच्छे तरह से मैच करके उसे हम टाइट कर देंगे ताकि ये कभी ज़्यादा लूज ना हो, कितना भी प्रेस हो तो वो लूज ना हो, इसलिए ऊपर का ऐसा प्लेट लगा के टाइट किया जाता है। इसमें बहुत सारा किसी का मोटा प्लेट आता है, किसी का पतला आता है। आप अपने हिसाब से इसे लगा सकते हैं। और इसे टाइट करने के लिए आप अच्छा से होल मैच करके टाइट कीजिएगा। आप ज़्यादा इस फुल टाइट भी नहीं करना, मीडियम टाइट करना है, नहीं तो जो ये स्टोन का Heater है, पत्थर का रहता है, वो टूट जाएगा। अगर ज़्यादा आप ज़बरदस्ती टाइट करते तो Heater क्या होगा, वो टूट जाएगा और आपका Heater ख़राब हो जाएगा और शॉर्ट सर्किट भी लगेगा। इसलिए आप देखकर मीडियम टाइट कीजिएगा ताकि आपका जो Heater है वो अच्छा से फिटिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे होल थोड़ा मैच नहीं हो रहा है, अच्छा से हम मैच करके इसे लगा देते हैं। होल जब तक मैच नहीं होगा तब तक ये बोल्ट उसके अंदर नहीं जाएगा। तो यहाँ पे होल मैच हो गया और ये पूरा इसे मीडियम टाइट कर देंगे कटिंग प्लेयर या पान्ना से इसे पकड़ कर। तो इस तरह से इस Heater को फिटिंग किया जाता है और repair कैसे हुआ वो भी देख लिए। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अभी तक अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो। और वीडियो उन लोगों तक भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी ऐसे Heater लगाकर उसे repair करके चला सकते हैं। तब तक के लिए आज के लिए धन्यवाद।